हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और फ्रेंड्स मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने रोज़ाना की तरह अपनी वीडियो की शुरुआत कर दी है एक नए दिन के साथ। तो फ्रेंड मेरी वीडियो में अगर आप पहली बार आए हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और लास्ट तक मेरी वीडियो को ज़रूर देखना अगर आपको ज़रा सी भी अच्छी लगे तो। तो फ्रेंड्स देखिए ये है मॉर्निंग का टाइम, आप देख सकते हो कितने हरे भरे पेड़ पौधे हैं। ये है तुलसी और ये है सामने पार्क और ये बादल छाए हुए हैं, बारिश कभी भी आ सकती है। इस तरीके का अब इस टाइम पे वेदर रहता है, वो आप देख ही सकते हो। वो सब जगह यही हाल कर रखा है और होना भी चाहिए क्योंकि ये मानसून है। तो वही चीज़ है। तो फ्रेंड्स मैंने कर दी है अपने कामों की शुरुआत। तो मैं पहले काम करने जा रही हूँ अपनी झाड़ू की लगाई, क्योंकि झाड़ू इसीलिए लगा रही हूँ, पहले मेरे सारे काम हो चुके थे, खाना पीना नाश्ता पानी। अब क्या है कि बाद में मैं लगाऊंगी झाड़ू। और झाड़ू लगाने बैठी तो फ्रेंड्स आज एक नया काम और करना है मुझे, वो मैं आपको दिखाऊंगी। और देखो क्या है कि जो नींबू है, नींबू क्या हो रहा है कि नींबू फट जाते हैं बीच में से, और नींबू फट जाता है तो बड़ा दुख लगता है कि हम तो सोचते हैं कि ये पक जाए तब तोड़ें, पर क्या है फट जाता है नींबू। फट जाने की वजह से उसमें वो गंदा हो जाता है। पर फ्रेंड्स मैं उसको फेंकती नहीं हूँ। फेंकने क्या होता है कि जो गंदा गंदा होता है, धूल मिट्टी लगती है ना, मैं उसको अलग चाकू से काट देती हूँ, फिर मैं उसको यूज कर लेती हूँ, क्योंकि दुख लगता है चीज़ों को फेंकना। आज ये फ्रेंड्स हैं जूते, क्योंकि ये मॉर्निंग वॉक में जाते हैं तो क्या होता है कि ये जूते सब में मिट्टी विट्टी लगी हुई होती हैं। तो मैंने कहा है कि पहले मैं इनके जो भी नीचे का सोल होता है ना उसको साफ़ करूँगी, क्योंकि अगर मैं इनको ऐसे ही अंदर रख दूँगी तो क्या होगा कि इनकी जो भी मिट्टी गंदगी होगी वो स्टैंड में जा कर के छूट जाएगी। तो इसीलिए पहले मैं इनको अच्छे से रगड़ा करूँगी पानी के द्वारा, तब मैं अंदर जाके रखूँगी। और जो कुछ कूड़े होते हैं, देखो मैंने कूड़े को जो प्लास्टिक प्लास्टिक का कूड़ा था वो मैंने एक पॉलीथीन में डाल दिया, और जो कूड़ा था जो गल सकता है आसानी से उसको मैंने एक पॉलीथीन में डाल दिया है, क्योंकि गले हुए कूड़े से हम खाद बना सकते हैं, पर जो प्लास्टिक जैसी चीज़ों से हम खाद नहीं बना सकते हैं, उसको तो हमें कूड़े वाले को ही देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स मैंने फिर ऐसे ही किया कि जो कूड़ा अच्छा था उसको इस तरीके रखा और जो नहीं अच्छा था उसको मैंने एक पॉलीथीन में रखा। यहाँ पे लगा दिया मैंने झाड़ू, तक मेरी अंदर से झाड़ू लग चुकी है, बस बाहर की झाड़ू रह गई थी तो मैं बाहर ही झाड़ू लगा रही हूँ। बाहर थोड़ा सा टाइम इसलिए लग रहा है झाड़ू लगाने में, क्या है कि ये सब चीज़ें मुझे करनी है। तो फ्रेंड्स अब मैं इन जूतों को हटा देती हूँ। हटाने के बाद में यहाँ पे लगानी है मुझे प्रॉपर झाड़ू। और आप जानते हो कि इस टाइम पे जो पेड़ है ना, हवा चलती है तो पत्ते भी बहुत गिरते हैं। ये पत्ता नहीं कौन सा पेड़ है, मैं नहीं जान पाती इस पेड़ को। इसके पत्ते हैं नहने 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 गिरते रहते हैं एनी टाइम, और बड़ी गुस्सा आती है जैसे ही हम पोछा करके फ्री होते हैं तब भी ये पत्ते गिर जाते हैं। तो फ्रेंड्स अच्छा नहीं लगता है जब पत्ते गिरते हैं ना, क्योंकि हम इतनी मेहनत से सफाई करते हैं और ये पत्ते गिरते हैं। इस पेड़ के ना और पेड़ों की अपेक्षा सबसे ज़्यादा पत्ते गिरते हैं, क्योंकि पेड़ तो यहाँ बहुत हैं, पर इस पेड़ के पत्ते ज़्यादा गिरते हैं। एक ये जो पेड़ है ना, मेरे घर पे मौलसरी का भी पेड़ है, वो इतना पेड़ पत्ते नहीं गिराता है जितना ये वाला पत्ता गिराता है, जिसके जो महीन महीन पत्ते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने फिर क्या किया है कि इन सारे कूड़ों को इकट्ठा कर लिया है और जो पत्ते वगैरह हैं उनको तो मैं गार्डन में ही डाल दूँगी। बाकी जो ऐसा कूड़ा है जो नहीं गल सकता है उसको मैं एक पॉलीथीन में रखूँगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने सारे कूड़े को समेट लिया और देखो मैंने इसी पॉलीथीन में डाल दिया कि अब बहुत देर हो रही है, धूप भी अच्छे से निकल आई है, क्योंकि धूप का कुछ पता नहीं होता है, कभी धूप है तो कभी छाँव है और कभी बरसात है, ऐसे मौसम बदलता रहता है। फ्रेंड्स, क्या आपके यहाँ भी ऐसा ही हो रहा है जैसे मेरे यहाँ पे हो रहा है? मेरे यहाँ तो वैसे बारिश कम होती है पर बादलों का रहता है, ऊपर नीचे बादल होते रहते हैं, कभी कैसे तो कभी कैसे। तो अब मैं क्या करूँगी, मैंने सारा कूड़ा सेट कर दिया। ये है नींबू, नींबू मैंने यहाँ टांग दिए हैं क्योंकि ये नींबू मुझे भी साफ़ करने हैं। कूड़ा भरने वाला भी मैंने यहाँ रख दिया है। तो फ्रेंड्स, अब क्या है कि देखो ये है चूहा पकड़ने वाला। ये चूहा पकड़ने वाला क्या है कि चूहा तो इसमें अच्छे से आ जाता है और फंस भी जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत बस ये है कि इसको साफ़ करना मुझे बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है और मैं कैसे साफ़ करूँ मेरी समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि मुझे इसमें से ना बहुत ही ज़्यादा बदबू आ रही है। और लकड़ी का है, अगर पानी से धुलूँगी तो गलने का डर है, पर मुझे ये धुलना पड़ेगा क्योंकि ये ऐसा मैं घर के अंदर नहीं रख सकती जिस तरीके की इसकी कंडीशन हो रही है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसको धुलूँगी। अब मैं ये देख रही हूँ कि अगर मुझे कोई एक लकड़ी मिल जाए तो मैं इसे अंदर डाल करके इसको मैं साफ़ कर दूँ, पर मुझे कोई लकड़ी नहीं मिल रही है जो इसके अंदर जा सके। तो फिर क्या किया, मैं एक पाइप ही ले आई पानी का। पानी का पाइप लाने पर क्या करूँगी कि इसे मैं पानी से पहले गलाऊँगी, धुलाई भी करूँगी और इसको मैं गलाऊँगी ताकि ये गल जाए और आसानी से छूट जाए फ्रेंड्स। तो पहले मैं कर लेती हूँ इतनी हिस्से की धुलाई, क्योंकि अंदर तक नहीं करूँगी, क्योंकि डेली डेली धुलाई करना भी ठीक नहीं है। जब ज़्यादा गंदा होता है तभी मैं अंदर तक धुलाई करती हूँ, बाकी जो मेरा फ्रंट है मैं उसकी ही धुलाई करती हूँ। और ठंड में मैं तो बहुत ही कम धुलाई करती हूँ, सैटरडे या संडे ओनली वन वीक में वन डे ही मैं सफाई करती हूँ, मतलब सॉरी धुलाई करती हूँ, पानी नहीं वेस्ट करती ठंडियों में। गर्मियों में मुझे इसलिए डेली धुलाई करनी पड़ती है क्योंकि एक तो तूफ़ान आते हैं, दूसरा ये भी है कि मेरे बराबर वाले घर में काम भी चल रहा है और दूसरे पत्ते भी इतने गिरते हैं, तो बहुत सारे रीजन्स हैं जिनकी वजह से मुझे डेली धुलाई करनी पड़ती है। पर मैं अवॉइड करती हूँ कि जहाँ तक हो सके कम से कम मैं धुलाई करूँ। क्यों? क्योंकि जैसे मेरा जो अंदर वाला हिस्सा है जहाँ मेरी स्कूटी खड़ी रहती है, वहाँ जब बारिश नहीं पड़ती है तो वहाँ साफ़ सुथरा रहता है। जब बारिश पड़ जाती है तो क्या होता है, जो हमारे गीले पैर होते हैं, भीगे हुए पैर होते हैं, हम उनको लेके अंदर आते हैं तो उसकी वजह से वो चिपचिपा जाता है और कोई किसी का स्लीपर गंदा होता है तो गंदे पैर बन जाते हैं। तो फ्रेंड्स, क्या होता है कि वो पोंछे से साफ़ नहीं हो सकते इतना गंदा एरिया, तो इस वजह से मैं क्या करती हूँ, उसकी धुलाई करती हूँ। अन्यथा अगर बारिश नहीं होती है, ठीक ठाक मौसम है, साफ़ सुथरा है, तो मैं अंदर वाली धुलाई नहीं करूँगी, सिर्फ़ बाहर ही धुलाई करके छोड़ दूँगी और अच्छे से अंदर तो मैं पोछा लगा देती हूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने सारा धुलाई कर दिया है, इधर भी कर दिया कूलर की तरफ़ और कूलर में मुझे आज थोड़ा पानी डाल दिया है। मैं आ, ये सब करते करते मैं कूलर में भी पानी डाल रही हूँ क्योंकि पाइप लगा के अगर मैं छोड़ दूँगी तो क्या होगा कि वो फुल हो जाता है, मेरे दिमाग से उतर जाता है कि मैंने पाइप इसमें डाल दिया है। तो फ्रेंड्स मैं यही करूँगी कि पहले आ, चलते चलते अपने जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं काम करते करते कूलर में पानी डालती रहूँगी। अगर थोड़ा बहुत कम रह जाएगा तो कोई बात नहीं, अगर ज़्यादा हो जाता है तो क्या होता है वो टपकता रहता है। तो फ्रेंड्स मैं क्या है अब आ गई हूँ बाहर। बाहर आप देख रहे हो कि ये जो मेरे छोटे छोटे प्लांट हैं, क्योंकि यहाँ पे मेरी अपराजिता ही बहुत सारे पेड़ हैं मेरे यहाँ पे, तो हार सिंगार वगैरह, तुलसी ये सब हैं, सनी समी, तो मैं उनमें क्या है कि पानी लगा रही हूँ क्योंकि बरसात नहीं हुई है ना तो गर्मी तो पड़ी रही है। जब बरसात होती है तो ज़रूरत नहीं पड़ती है लगाने की, पर जब बरसात हो जाती है तो नहीं पड़ती है और नहीं होती है तो फिर लगाना पड़ता है। तो फ्रेंड्स मैं ना इसमें पानी लगा रही हूँ और मेरा पानी लग चुका है, तो मैं अब सोच रही हूँ कि थोड़ा इधर के पौधों को भी मैं पानी लगा दूँ ताकि ये भी हरे भरे हो जाएं। वैसे तो अब सारे पौधे हरे भरे हैं और देख कर के बड़ा सुंदर ही ये प्रतीत होता है कि लगता है कि कितना प्यारा लग रहा है और जब हरियाली छाई होती है। तो फ्रेंड्स सावन का महीना लगने वाला है, ये तो सब आप लोग को पता ही होगा कि 21 जुलाई से है, 22 जुलाई से है। तो वही फ्रेंड्स ये है कि अब मेरा ये, अब मैं फिर से आ गई अंदर। अब अंदर आ गई हूँ, मैंने देखा है कि चलो अब थोड़ा पानी और हम कूलर में लगा देते हैं ताकि ये पूरा कवर हो जाए। और मैं इस कूड़े को क्या करती हूँ, अब फेंकने जा रही हूँ। फेंकने मीन्स क्या, रखने जा रही हूँ जहाँ हमारा कूड़ा स्टैंड है, तो कूड़ा वाला आएगा वहाँ से उठा के ले जाएगा। अगर मैं इसको साइड पे कहीं टांग दूँगी तो कुत्ते क्या करेंगे, जो हमारे गली के कुत्ते होते हैं इनको फाड़ देते हैं और गली में कूड़ा पड़ा हुआ घूमता है। तो फ्रेंड्स वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कुत्ते ऐसा कूड़े के साथ करें, ना हम गलती करेंगे ना कुत्ता ऐसा करेंगे। तो इसीलिए हमें ये ध्यान रखना होता है कि कूड़ा हमें ऐसे स्थान पर रखना चाहिए जहाँ कुत्तों की पहुँच ना हो, क्योंकि कुत्ता तो अपना कार्यक्रम करेंगे ही भाई, उनको तो करना ही है, उनको तो चाहिए ये सारी चीज़ें हरकतें करने के लिए। तो फ्रेंड्स मैं कूड़ा रख कर के आ गई हूँ। अब मैं इस स्टैंड को मैंने गला दिया था पानी से, पानी से गला दिया है। तो अब मैं इसको क्या करूँगी, अच्छे से कील वील लेके आती हूँ और इसको मैं उसको खुरचूँगी। खुरचने के बाद ही मैं इसको धुलूँगी पानी से। तो मुझे मिल गई है अब एक ये है लोहे की रॉड। आप देख रहे होंगे कि कितनी लंबी रॉड है और किस तरीके से मैं इसकी सफाई कर रही हूँ। क्योंकि जैसे बरसात है ना तो हम कोई चीज़ इसके अंदर, जैसे हमने चूहा पकड़ने के लिए रोटी लगा दी, ब्रेड लगा दिया, बिस्किट लगा दिया, जब हम लगाते हैं तो वो ठीक होता है, पर एक या दो दिन बाद वो सड़ जाता है, क्योंकि मानसून चल रहे हैं तो उसमें क्या है, ये सीलन की वजह से वो सड़ जाते हैं। फिर उसमें आने लग जाती है बहुत ही ज़्यादा गंदी बदबू। तो इस वजह से मुझे ये फ्रेंड्स धुलना पड़ रहा है और तरीके से मुझे इसे साफ़ करना पड़ रहा है ताकि इसमें बदबू ना आए। क्योंकि रखना तो हमें इसे घर में ही है, चूहे तो घर में ही आते हैं, तो अगर हम इसे रखेंगे तो बदबू आएगी। इसी वजह से मैं, मैंने सोचा है कि पहले मैं इसकी सफाई कर लेती हूँ, उसके बाद में मैं कोई दूसरा काम करूँगी। तो फ्रेंड्स आज मैंने इसी चीज़ का टारगेट बनाया था, इसको मैं नीट एंड क्लीन करूँगी। और पता है जब गंदा होता है तो हाथ लगाने में भी बड़ा मतलब हेट होती है, लगता है कि मत छू इसको, बहुत गंदा है। तो फ्रेंड्स पर मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है और मैं अब क्या करूँगी, इसको खुला रखूँगी। खुला रखने से क्या होगा कि इसमें हवा ज़्यादा जाएगी। अगर मैं इसका मुंह बंद कर दूँगी तो हवा इसमें देर से जाएगी। तो इसीलिए मैंने देखो इसका ओपन माउथ कर दिया है। देखो कहते हैं ना खुला खुला हुआ मुंह, ताकि इसमें हवा जा पाए और धूप की भी जल्दी से इसमें किरणें जा पाएंगी, हवा लगेगी और जल्दी सूख भी जाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने अब रख दिया इसको सूखने के लिए। अब मैं करती हूँ दूसरे काम की स्टार्टिंग, क्योंकि काम तो सारे ही निपटाने होते हैं। सुबह सुबह जो शेड्यूल होता है वो सब तो हमें करना ही करना है। तो फिर से मैंने कूलर में पानी लगा दिया है, क्योंकि पानी मैं एक साथ नहीं लगा रही, जैसे जैसे मुझे मौका मिलता है वैसे ही मैं कूलर में पानी छोड़ती हूँ। क्योंकि डर मुझे इस बात का है कि अगर मैंने पाइप छोड़ दिया तो मेरे दिमाग से उतर जाएगा और ये फिर से फुल हो जाएगा और फिर ये पूरे दिन पानी कूलर में से टपकेगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने काम कर लिए हैं, सारे हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगी, पानी को बंद कर दूँगी। जितना मुझे पानी यूज करना था मैं उस पानी को यूज कर चुकी हूँ। बाकी जब मुझे बाद में ज़रूरत पड़ेगी तो मैं बाद में यूज करूँगी। जो फ़िलहाल का काम था वो मेरा हो चुका है, क्योंकि पाइप से मैंने कूलर में भी पानी भर दिया, जूते चप्पल भी मैंने साफ़ कर लिए और मैंने चूहे स्टैंड को भी धुल लिया, चूहे पकड़ने वाले को भी धुल लिया। अब मैं क्या करती हूँ, पहले मोटा मोटा पानी मैं वाइपर से खींच देती हूँ, बाकी सारा पानी मैं बाद में खींचूँगी, क्योंकि पोंछा लगाने के पे जब मैं अंदर से पोंछा लगा के आऊँगी ना बाहर, तब मैं बाहर का पानी और खींचूँगी। फ़िलहाल जो मुझे पानी दिख रहा है ना मोटा मोटा सा ज़्यादा भरा हुआ है, तो फ्रेंड्स मैं उस पानी को खींच देती हूँ। तो फ्रेंड्स मेरी बाहर की हो गई सफाई और झाड़ू पोंछा भी हो गया और मैंने यहाँ अंदर पानी भर लिया है नहाने के लिए, क्योंकि अब पानी जाने वाला है, इसीलिए फ्रेंड्स मैंने पानी भर लिया। ये नहाने के काम आएगा, क्योंकि ताज़ा पानी में ना ज़्यादा ठंडा होता है और जो हमारा टैंक में पानी भरा होता है वो थोड़ा गर्म होता है। तो इसीलिए मैं क्या करती हूँ, मैं थोड़ा पानी भर लेती हूँ अगर थोड़ी मैं लेट होती हूँ तो। तो फ्रेंड्स मैंने पानी भर लिया बाथरूम में नहाने के लिए और मेरा पोछा भी यहाँ पे लग गया है बाहर का, लगा रही हूँ। अंदर से तो सारा लग चुका है, बस बाहर का ही रह रहा है। और यहाँ पे स्कूटी मेरी चार्ज भी हो रही है। क्या है कि स्कूटी जब चार्ज होना तो बनता ही है इसका, क्योंकि दो या तीन दिन में हमें इसको चार्ज करना होता है और मुझे यहाँ पोंछा लगाने में दिक्कत हो रही है क्योंकि स्पेस कम है इस वजह से। तो थोड़ा अनकम्फर्ट मुझे फील हो रहा है फ्रेंड। तो अब मैं क्या करूँगी, वाइपर में पोंछे को लगाऊँगी। पोंछे को लगाने के बाद में जो भी जगह मेरी बच रही हैं, उन सब जगह में मैं ये वाइपर से ही पोंछा लगाऊँगी, ताकि मेरा पोंछा पूरी तरीके से हर जगह में लग जाएगा। और जब तक सारी जगह पोंछा नहीं लगेगा, मुझे तसल्ली नहीं मिलेगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, अब मैंने उठा लिया है वाइपर। अब वाइपर पे मैं क्या करूँगी वो आप मेरी वीडियो में देखना कि मैं किस तरीके से पोंछा लगाऊँगी जो बचा हुआ जगह है। तो फ्रेंड्स, ये हो गया मेरा यहाँ का पोंछा। अब मेरा ये बाहर का ही पोंछा लगा देती हूँ, क्योंकि मैंने वाइपर से तो सारी जगह अच्छे से पोंछ ही दी है। पर यह फिर भी मैं पोंछा इसलिए लगाती कि थोड़ा बहुत पानी की जो बूंदें वगैरह रह जाती हैं ना, तो लगता है कि कहीं फिर से पोंछा गंदा ना हो जाए। और पोंछा से क्या होता है कि इक्वल हो जाता है, कहीं ना पानी रहेगा ना कुछ रहेगा, क्योंकि वो एक साथ ही सारा सूखेगा। पानी की बूंदें नहीं रहती हैं पोंछा लगने पे, और वाइपर से थोड़ा बहुत पानी रह जाता है पोंछने में। तो फ्रेंड्स, इसीलिए मैंने लगा दिया है सारे में पोंछा। मैं पोंछे को अब क्या करूँगी, जो मेरा वाइपर है उस पर पर मैं इसे लपेट करके और मैं बाइकों के नीचे पोंछा लगाऊँगी। और आप देखिए मैं किस तरीके से पोंछा लगा रही हूँ। पोंछा पूरा मेरा बाहर से अंदर तक आ जाता है, जो पूरा एरिया कवर कर लेता है। जो पोंछा बिना लगा होता है वहाँ सब जगह पोंछा लगा देती हूँ वाइपर की सहायता से। तो फ्रेंड्स, मेरा पोंछा लग चुका है। आप देखिए कि मैं किस तरीके से वाइपर से पोंछा लगा रही हूँ। और ये जो है वाइपर लंबा है तो इस वजह से आसानी से पोंछा लग जाता है। अब पोंछा लगने के बाद मैं क्या करूँगी, अब सोच रही हूँ कि थोड़ा और बाहर भी मैं इसी से ही लगा दूँ, क्योंकि जितना पोंछा लगाओगे, क्योंकि वाइपर से लगाने में पोंछा लगाने में कोई दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि खड़े खड़े ही लग जाता है फ्रेंड्स। तो मैंने फ्रेंड्स वहाँ पोंछा लगा दिया है। अब क्या करूँगी, इस पोंछे को मैं दोबारा से धुलूँगी, क्योंकि अब मेरा तकरीबन पोंछा मेरा लग चुका है सारा। अब वाइपर को हटा के रख दूँगी साइड में। दूसरा ये जो पाइप फैला पड़ा है इसको भी मुझे फोल्ड करना है। दूसरा ये पोंछे को मुझे धुलना है, क्योंकि मैंने बाल्टी पहले ही भर रखी थी जिसमें मुझे पोंछा धुलना है। वैसे पानी अभी गया नहीं है, पानी अभी आ रहा है, पानी जाता है दस बजे। तो पर मुझे डर रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि पानी चला जाए और मैं पानी ना भर पाऊँ, इसीलिए मैं थोड़ा पहले से ही भर के रख लेती हूँ पानी स्टॉक में, ताकि वो मेरे नहाने के काम आए फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, अब मैंने कर दिया अपने पोंछा की धुलाई के बाद में पाइप को फोल्ड करना स्टार्ट कर दिया है। अब पाइप को फोल्ड कर दूँगी, थोड़ा बहुत जैसे लगता है ना मन नहीं मानता है कि और और पानी मार दूँ यहाँ पे। पानी आ रहा है ना, पानी नहीं होता तो ऐसे ही काम चला लेती, पर अब जब पानी आ रहा है तो मैंने फिर सोचा है कि दोबारा से जब थोड़ा बहुत पत्ते गिर गए हैं तो इनको भी मैं पानी की सहायता से हटा दूँ और बाल्टी में भी पानी डाल लूँ कि इसको दोबारा से मैं धुल दूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने पूरी सफाई कर दी है और मेरा काम हो चुका है। वाइपर को भी को भी मैंने साइड कर दिया है और दूसरा अब ये पोंछा है तो पोंछा को भी मैंने दो तीन बार धुल दिया और कस करके मैंने इसको निचोड़ दिया है। निचोड़ दूँगी तो ये जल्दी सूख जाएगा, नहीं निचोड़ूँगी तो ये क्या है कि थोड़ा टाइम लगाएगा सूखने में। तो अब मैं आ रही हूँ फ्रेंड्स अंदर, क्योंकि मेरा पोंछा लग गया था तो मैंने सोचा कि चलो अब हम अंदर चलते हैं और सारा सामान जहाँ से जो लिया है वहाँ हम रखेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे कपड़े धुल चुके थे। धुलने के बाद में अब मैं क्या करूँगी कि पहले इनको सुखाऊँगी छत पर। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे कपड़े सुखा दिए हैं और जब मैं पता है धूप भी बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही थी, बहुत ही ज़्यादा तेज़ धूप हो रही थी, लग रहा था कि कहीं मतलब तबीयत ना ख़राब हो जाए, पर कपड़े तो हमें सुखाने ही हैं फ्रेंड्स। कपड़े सुखाने पे यही है ना, जैसे अब धूप आती तो मैं छत पे ही ले जाती हूँ, धूप नहीं आती है तो मैं छत पर नहीं जाती हूँ, उनको फिर मैं नीचे ही सुखा लेती हूँ, क्योंकि धूप नहीं होगी तो ऊपर छत पर ले जाने से क्या फ़ायदा है। पर फ्रेंड्स, आज धूप बहुत ज़्यादा अच्छी निकल रही है, इसीलिए मैं कपड़े लेकर के छत पर आ गई हूँ इनको सुखाने के लिए। छोटे बड़े कपड़े हैं, जैसे जिसके कपड़े हैं मैं वैसे ही सुखाऊंगी। बाकी ड्रेस वगैरह तो ये सब सब धुल दी थी पहले ही मैंने, और बाकी यही कपड़े बचे हैं जो हमारे डेली यूज़ के कपड़े होते हैं। एक दो कपड़ा है इनमें से जो प्रेस होगी उन कपड़ों पर, बाकी सारे कपड़े मेरे प्रेस वाले सारे मैंने पहले ही धुल दिए थे, क्योंकि इसलिए धुलने होता है कि उन पर प्रेस करना होता है फ्रेंड्स, तो उनको हमें टाइम से ही धुलना है, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगी। ड्रेस वगैरह होती है ना तो उनमें है ना पहले से ही रेडी रखना होता है, क्योंकि ड्रेस तो दो दो तीन तीन ही पेयर है, वो भी डे के अकॉर्डिंग है। ऐसे नहीं है कि एक ही कलर की दो ड्रेस हो, वो नहीं है। बस शर्ट मैंने दो दो ले रखी है, बाकी पैंट मैंने स्कर्ट मैंने एक एक ही ली है, क्योंकि वो डार्क कलर के होते हैं तो गंदे कम होते हैं। बस मैंने शर्ट को ही दो दो लिया है, ताकि जैसे गंदी हो जाए तो मैं दूसरा पेयर पहना सकूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आज के जो कपड़े हैं मुझे लग रहा है सूख ही जाएंगे, क्योंकि धूप भी ना अच्छी खासी निकल रही है फ्रेंड्स। और मुझे तो यहाँ खड़ा होना ही बहुत मुश्किल लग रहा है। मैंने दुपट्टा भी अच्छे से ओढ़ रखा है ताकि थोड़ी मुझे धूप कम लगे, पर आप जानते हो धूप कितनी कम लगेगी, धूप तो लगनी ही है, क्योंकि जब हम छत पर खड़े हैं तो धूप तो लगेगी और धूप भी ठीक ठाक निकल रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कपड़े थे मेरे सारे धुल चुके, पर अब तार पड़ गया है छोटा, कपड़े हैं ज़्यादा, जो कि देखो डेली ही कपड़े धुलते हैं तब भी पता नहीं क्यों इतने कपड़े हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके इस तरीके से मैंने सारे कपड़ों को सुखा दिया। मैंने जगह भी बना ली है कपड़ों के लिए, कौन सा कपड़ा मुझे कहाँ सुखाना है। जब छत पे आई हूँ तो सुखाने तो पड़ेंगे, चाहे तार भले ही छोटा पड़ जाए। और ये ब्लैक कलर की पैंट है, इस ब्लैक कलर की पैंट को भी मुझे ना थोड़ा सोच समझ के सुखाना होगा, क्योंकि जो बराबर में धूल मिट्टी आती रहती है ना तो लगता है कहीं धूल चिपक गई तो तुरंत ही दिख जाएगी इस पर पर मुझे सुखाने के लिए जगह मिल गई है ब्लैक पैंट को तो मैंने उसे अच्छे से सुखा दिया है। और जो कपड़े ऐसे हैं जिन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा तो मैं इनको इसी दीवार पे सुखा दूँगी, क्योंकि कोई दिक्कत नहीं है, इन पे कोई निशान नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा जो ऐसे कपड़ों पे ध्यान देना होता है जिन पे कोई असर पड़ता है। बाकी डेली यूज़ के कपड़ों पे तो कोई असर नहीं पड़ता, उनको तो मैं कहीं भी सुखा देती हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से मैंने सारे कपड़े सुखा रही हूँ और कुछ अभी फिर भी रह गए थोड़े से कपड़े, उनको मैं क्या करूँगी, कुछ के इन ईंटों पे भी डाल दूँगी, क्योंकि ईंटों पे भी ठीक है, कलर तो नहीं छोड़ती हैं। ऐसे कपड़े डालूँगी ईंटों पर जो रंग ना लगे कपड़ों के ऊपर। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने सारे कपड़े टंगा दिए, जहाँ मुझे जगह नहीं मिली थी उनको मैंने ईंटों पे, दीवार पे इस तरीके से सारे कर दिए। क्योंकि कुछ कपड़े ऐसे भी होते हैं ना, जैसे हवा चलती है तो गिर जाते हैं, तो मैं छोटे छोटे कपड़ों को ज़्यादातर मैं ना यहीं दीवार पे ही सुखाती हूँ ताकि हवा चले तो ये गिरे नहीं। गिरने पे ना गंदे हो जाते हैं ज़मीन पे, क्योंकि ज़मीन तो वैसे साफ़ नहीं है। साफ़ क्या है कि जैसे होता है ना, बारिश पड़ रही है तो बारिश ही साफ़ कर देती है। झाड़ू भी मैं अब कम ही लगा रही हूँ छत पे। तो फ्रेंड्स मैं कपड़े सुखा करके आ चुकी हूँ और कपड़े मेरे सूख गए और देखो मैंने यहाँ पे कर ली है पूजा, और आप भी दर्शन कर लीजिए भगवान के। सबको जय श्री राधे राधे राधे। बार बार मैं आपको बोलूँगी, इसी बहाने से प्रभु का हम नाम ले लेते हैं। वैसे तो हम टाइम नहीं निकाल पाते हैं फ्रेंड्स भगवान को याद करने के लिए, पर हमें थोड़ा टाइम ज़रूर देना चाहिए, चाहे दो ही मिनट क्यों ना। पता है बहुत अच्छा लगता है, मन को एकदम शांति सी मिलती है जब हम पूजा करके आते हैं। तो फ्रेंड्स हो चुका है इवनिंग का टाइम। अब इवनिंग में मैंने तैयारी की है, आज क्या है कि मेहंदी पीसनी है। और देखो ये मेहंदी कौन सी है, बड़ा मैं तो बड़ा शुक्रिया अदा करती हूँ ये मेहंदी मुझे मिली, नहीं तो पता है ये मेहंदी बड़े नसीबों से मिलती है लोगों को। हमारे पास तो ये है भी नहीं है, हमने ना ये कहीं से ली है और वो कैसे कैसे ली है वो मैं नहीं बता सकती आपको। जब मुझे मौका मिलेगा तब मैं इस मेहंदी के बारे में आपको बताऊंगी कि हम इस मेहंदी को कैसे कैसे लेके आए हैं फ्रेंड्स। तो ये फ्रेंड्स मेहंदी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है। कहते हैं ना पैसे की वैल्यू नहीं है, यहाँ पे ये वैल्यू है कि ये हमने टाइम निकाल करके कैसे और कहाँ से ली है। तो फ्रेंड और देखो ये है भृंगराज, आप जानते हो, और ये भृंगराज भी जंगल में पाया जाता है। यहाँ इतनी अच्छी जगह है जहाँ मैं रहती हूँ फ्रेंड्स कि मुझे सारी चीज़ें आसानी से मिलती हैं। पहले नहीं मैं जानती थी कि ये भृंगराज होता है, इसके क्या फ़ायदे होते हैं, मैं कुछ नहीं जानती थी। मैं यूट्यूब के ज़रिए ही जानी हूँ कि ये सब चीज़ें हमें होती है। पहले तो हम इसे घास कूड़ा समझते थे फ्रेंड्स, पर तो इसलिए ना मेरे को एक बार इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। मैंने नर्सरी प्लांट्स जहाँ भी मिलते हैं ना, मैंने सब जगह ट्राई किया, पर मुझे ये पौधा कहीं नहीं मिला। लोगों ने बताया कि ये जंगल में मिलता है और जंगल में कहाँ मिलता है वो भी, अब जंगल तो सब जगह है पर हमें पता ही नहीं कहाँ मिलेगा। तो फ्रेंड्स मुझे उस टाइम पे पर ये पौधा नहीं मिला। आज मैं बड़ी खुशनसीब हूँ कि ये मेरी एक फ्रेंड के यहाँ है पौधा, उसके घर में ही मतलब उसके गार्डन में ही उगाया है और मुझे वहाँ से जैसे मुझे ज़रूरत होती है तो मिल जाता है, वो मुझे खुद ही दे देती है कि लो मैं यूज कर लूँ। तो ये उन्हीं सब की देन है जो मैं इतना कर पा रही हूँ। तो और ये मेहंदी भी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने अब कर दी तैयारी इसको पीसने की, क्योंकि कहते हैं ना घर की जो मेहंदी होती है ना ये बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती है। और जो हम मेहंदी बाहर से लेते हैं उसमें तो केमिकल मिले होते हैं, पता नहीं कौन कौन से केमिकल होते हैं उसके अंदर, वो हमें जानकारी नहीं है। और वो साइड इफ़ेक्ट हमारी जब बालों पर जब हम दिखाते हैं, कहते हैं देखने में तो बहुत अच्छा कलर देते हैं, बट उनका जो होता है ना फीडबैक बहुत ही ज़्यादा ख़राब होता है। और ये जो मेहंदी है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, मेहनत तो इसमें ज़्यादा लगती है पर इसके result hundred to hundred percent होता है। तो फ्रेंड्स इसीलिए आज मैंने पहली बार लगाई है, मेरे को कभी मिली ही नहीं है हरी मेहंदी। अगर हरी मेहंदी गांव वगैरह में तो होती है, पर क्या है कि हम गांव से नहीं ला पाते हैं। और मुझे अपने सेक्टर से मेहंदी या मेरी फ्रेंडों के द्वारा मेहंदी ये पहली बार ही मिली है। तो मैं उनको दिल से शुक्रिया अदा करूँगी कि उन्होंने मेरे को आ, इतना ध्यान रखा और मुझे ये मेहंदी दी। तो फ्रेंड्स यहाँ स्टार्ट कर दिया है मैंने मेहंदी को पीसना। अब मेहंदी को मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, ज़्यादा पानी नहीं मैं डाल सकती, क्योंकि अगर ज़्यादा मैंने पानी डाल दिया तो क्या होगा कि ये मेरे पानी में ना मेहंदी है जो पतली हो जाएगी और ये मेरे बालों में से टपक टपक के जाएगी। तो इसीलिए देखो इस तरीके की मेहंदी है। और पता है मैं इसे लोहे की कढ़ाई में क्यों रख रही हूँ? लोहे की कढ़ाई में इसलिए रख रही हूँ कि उन्होंने ही मुझे बताया था कि इसको ना ऐसे लोहे की कढ़ाई में रखना, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में रखने से बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। और इसमें मुझे थोड़ी सी मेहंदी डालनी होगी रेडीमेड, क्योंकि ये भी मेहंदी ना घर की बनी हुई मेहंदी है, ये बहुत दूर से मेहंदी आई है, यहाँ नहीं मिलती है। ये आई है चेन्नई, चेन्नई के पास पड़ता है पौंडीचेरी, तो ये वहाँ की मेहंदी है फ्रेंड्स। और ये मेहंदी अब मैं मंगाना भी चाहती हूँ पर नहीं मेरे पास अब आ पा रही है, पर मैं देखूँगी, कोशिश करूँगी जब ये ख़त्म हो जाएगी तो किसी को बोलूँगी अपने जानने वाले से, तो वो हमें ऑर्डर कर मतलब हमारे लिए कर दें। अभी फ़िलहाल है तो मैं ज़्यादा इस पर नहीं ध्यान दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स मेरी मेहंदी हो चुकी है रेडी, अब करते हैं बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।